स्वागत है आप लोग का mamta mithilanchal में। आज बनाने जा रही हूँ plain butter dosa. अगर रेसिपी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए हम बनाते हैं प्लेन डोसा। यहाँ पे मैंने अरवा चावल ले लिया है। इस कटोरी से जो है मैंने चार कटोरी अरवा चावल ले लिया है। इसी कटोरी से मैंने दाल लिया है। दाल मैंने लिया है एक कटोरी। इसको जो है हम पानी डाल के भिगो के रख देंगे। यहाँ पर मैं दे रही हूँ मेथी का दाना और जीरा। इसमें मैं दे रही हूँ अब चना दाल। चना दाल जो है आधा कटोरी मैंने दिया है। चना दाल देने से जो है हमारा डोसा एकदम क्रिस्पी बनेगा। अब ये फूल चुका है। इसको मैंने रात भर जो है भिगो के रखा हुआ था। अब मैं इसे हमको पेस्ट बना लेती हूँ। यहाँ देखिए मैंने पेस्ट जो है इस तरह से बना लिया है। ना ये ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला है। अब हम एक बड़ा सा पतीला में जो है इसको डाल देंगे और इसी तरह से हम सारा जो है पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा सा मैंने जो है एक कटोरी इसके साथ जो है पोहा भी डाल दिया है। पोहा को मैंने जो है तुरंत पानी में डाल के पेस्ट बना के दे दिया है। इससे हमारा डोसा जो है और क्रिस्पी बनता है। तो पोहा या आपके पास अगर राइस बचा हुआ है तो राइस आप डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने सांभर बनाने के लिए है लौकी, गाजर, टमाटर, बीन्स, इसे हमने काट के रख लिया है। यहाँ पर मैंने करी पत्ता लिया है। यहाँ पे लिया सूखी लाल मिर्च, काला सरसों और हींग, सरसों का तेल। यहाँ पे लिया है मैंने इमली। आप चाहें तो अमचूर का भी पाउडर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज लिया है। यहाँ पे हमने कुकर जो है गर्म करने रख दिया है। इसमें अब मैं दे रही हूँ सरसों तेल। डोसा, सांभर और नारियल का चटनी, मैंने तीनों चीज़ की रेसिपी शेयर की है इस वीडियो में। पहले हम डालेंगे हींग। हींग को जो है थोड़ा सा हम चटकने देंगे। इसमें मैं डाल दे रही हूँ अब जो हमने लिया है काला सरसों और सूखी लाल मिर्ची। तीखा आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं।
सांभर तो सब कोई बनाते हैं, अब बहुत तरीके से बनता है, मैं लेकिन इसी तरह से बनाती हूँ, बहुत अच्छा बनता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह से बनाना। अब मैं इसमें दे रही हूँ करी पत्ता। करी पत्ता थोड़ा सा जो है उड़ने लगता है, तो इसीलिए थोड़ा सा आराम से डालें। इसको एक बार चला दें। अब मैं इसमें डाल दूँगी प्याज, जो मैंने काट के रखा है, दो मीडियम साइज का प्याज। इसको हम चलाएंगे। अब मैं इसमें दे रही हूँ जो मैंने सब्ज़ी काट के रखा हुआ है, गाजर, लौकी, बीन्स। मैं सांभर में इतना ही सब्ज़ी का यूज़ करती हूँ। आप लोग अपने मनपसंद के हिसाब से दे सकते हैं जो सब्ज़ी आप लोग खाना पसंद करते हैं, लेकिन मैं इसमें लौकी, गाजर, बीन्स, टमाटर ये तीन चीज़ ही मिलाती हूँ। इसी में सांभर जो है बहुत अच्छा बनता है। अब मैं इसमें दी हूँ नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्ची, हल्दी पाउडर, सांभर मसाला। सांभर मसाला मैंने तीन कटोरी चम्मच जो है लिया है, चम्मच से तीन चम्मच ये है। अब इन सबको हम थोड़ा सा भूनेंगे अच्छे से। और देखिए हमारा जो है सांभर वो भून चुका है मसाला। तो अब मैं इसमें जो है राहर दाल दे रही हूँ। इसको मैंने जो है धो के रखा हुआ था। आप लोग जितना सांभर बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से सब्ज़ी या आप लोग दाल का यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो है दाल दो कटोरी लिया है, क्योंकि मैं ज़्यादा सांभर बनाती हूँ। इसको हम अच्छे से चलाएंगे दो तीन बार। सांभर में भी मैं गर्म पानी का ही यूज़ करती हूँ। इसमें मैं जो है गर्म पानी दे रही हूँ। आप लोग जैसा सांभर पतला या मोटा जैसा खाना चाहते हैं उस हिसाब से आप लोग पानी डाल दें। यहाँ पे मैं जो है चार सीटी लगने तक इसको गैस पे ही छोड़ देंगे। यहाँ पे मैंने नारियल का चटनी बनाने के लिए नारियल ले लिया है और चना दाल लिया है एक कटोरी, लहसुन और अदरक लिया है। यहाँ मैंने कढ़ाई गरम करने रख दिया है। इसे मैं दे रही हूँ सरसों तेल।
अब इसमें मैं दे रही हूँ काला सरसों, जिसको रैंची भी बोलते हैं या राई बोलते हैं। अब मैं इसमें दे रही हूँ सूखी लाली मिर्च, करी पत्ता। अब मैं इसमें जो चना दाल दे रही हूँ, चना दाल को हमें भूनना है। भूनने से जो है चना दाल में टेस्ट आ जाता है चटनी में, तो मैं इसलिए भून के ही डालती हूँ। यहाँ मैंने मिक्सी का जार में जो है नारियल डाल दिया है, इसे मैं लहसुन और अदरक दे देती हूँ। और दाल भी हमारा भून चुका है तो मैं ठंडा करके जो इसमें डाल देती हूँ। इसमें थोड़ा सा पानी देना भूल गई थी तो मैं पानी दे रही हूँ। पानी दे के जो है हमें चटनी बनाना है। देखिए यहाँ पे चटनी मैंने बना लिया है। मैं जब भी बनाती हूँ चटनी या सांभर मैं ज़्यादा ही बनाती हूँ। देखिए चटनी हमारा पीस चुका है। अब मैं इसमें दे रही हूँ नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लें। अब हम इसको तड़का लगाएंगे। यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन ले लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी सरसों तेल, काला सरसों, सूखी लाल मिर्च। अब इसमें दे रही हूँ करी पत्ता और जो है इसको हम थोड़ा सा इस तरह से छौंका लगा देंगे। देखिए चटनी हमारा बन के रेडी है। और हमारा जो है सांभर में सीटी लग चुका है। और हम देखते हैं सांभर हमारा बना है कि नहीं। और देखिए सांभर हमारा बन चुका है। इसको अच्छे से मिला देना है। अब मैं इसमें जो है इमली जो हमने फूलने के लिए रखा हुआ था वो मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें अमचूर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं खटाई के लिए। यहाँ पर मैंने सांभर निकाल लिया है। सांभर हमारा रेडी है। अब जो है हम डोसा बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने नमक दे दिया है। इसको अच्छे से मिलाना है। इसे मैं पानी डाल के थोड़ा सा पतला बना लिया है। इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, इसमें पानी दे देंगे। अब जो है हम प्याज से एक नॉन स्टिक तवा को अच्छे से ग्रीस करेंगे पूरा।
और हम एक करछुल लेके इस पर फैलाएँगे इस तरह से। प्याज देने से जो है हमारा डोसा अच्छे से निकल जाता है तवा में से। थोड़ा सा प्याज अगर लगा देंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं तो आप पानी भी छींट के जो है पोंछ सकते हैं। मैंने इस पर बटर लगा दिया है। देखिए डोसा हमारा बन के रेडी है। आप चाहे तो इसमें मसाला भी भर सकते हैं। मैंने प्लेन डोसा बनाया है तो मैंने इसमें प्लेन ही रखा है। और देखिए हमारा डोसा बन के रेडी है, एकदम क्रिस्पी डोसा बना है। और इसको हम सर्व करेंगे सांभर चटनी के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।